नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रोशन, 1441 Recipes में आपका स्वागत है। आप रेगुलर आलू पकौड़े तो खाते रहते होंगे, मगर आज हम जोधपुर के प्रसिद्ध क्रिस्पी और मसालेदार नरगिस वड़े बनाएंगे, जो बहुत ही टेस्टी और यूनिक रेसिपी है। तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले बेसन लिया है, क्वांटिटी के हिसाब से एक और आधा कप जितना। सबसे पहले बेसन का बेटर बनाकर रेडी कर लेंगे। यहाँ पर हमने बाउल लिया है और साथ में हमने छाननी लिया है, उसमें हम बेसन को छान लेंगे ताकि बेसन में जो गुट्टियाँ हो वो निकल जाए। अच्छे से चलाते जाएंगे और छान लेंगे। हमने यहाँ पर बेसन को छान कर रेडी कर लिया है। आप देख सकते हो पहले से बारीक मिल गया है। यहाँ पर सबसे पहले नमक ऐड करेंगे टेस्ट के हिसाब से। एक चम्मच जितना चावल का आटा बड़ा चम्मच लिया है ताकि वड़े बाहर से क्रिस्पी और ऑयल फ्री रहे। एक चम्मच सूखी लाल मिर्च लेंगे और साथ में एक चम्मच हल्दी पाउडर, दोनों को ऐड कर लेंगे। नींबू का रस ऐड करेंगे दो चम्मच जितना। अब हम पानी ऐड करेंगे। पानी थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करना है, हमें बेटर बनाना है। बेटर हमें मीडियम कंसिस्टेंसी में बनाकर रेडी करना है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हमें बेसन को सेट होने के लिए साइड में रखना है। गुट्ठी भी नहीं दिख रही है, यहाँ पर गुट्ठी ना रहे उसका ध्यान रखना है। आप बेटर की कंसिस्टेंसी देख सकते हो, हमने ज़्यादा स्मूथ भी नहीं रखा है और ज़्यादा पतला भी नहीं रखा है। अब हम 15 मिनट तक एक तरफ सेट होने के लिए रख देंगे। बेटर सेट हो तब तक हम आलू का स्टफिंग बना लेंगे। यहाँ पर हमने 4 नंग आलू को उबाल के रेडी कर लिया है और उसकी छाल भी निकाल कर ठंडा कर लिया है। आलू को बाउल में छीन लेंगे। आप चाहो तो मैश भी कर सकते हो, गुट्ठी ना रहे उसका हमें ध्यान रखना है। आलू को हमने छीन लिया है। अब हम इसमें एक चम्मच सफ़ेद तिल ऐड करेंगे, बारीक काटी हुई हरी मिर्च टेस्ट के हिसाब से, छिला हुआ सूखा कोपरा लेंगे, किशमिश 10 से 15 नंग जितना लेना है, हरा धनिया, 2 चम्मच चीनी लेनी है। यहाँ पर चीनी की जगह आप गुड़ भी ले सकते हो। 2 चम्मच नींबू का रस लेंगे।
एक और आधा चम्मच धनिया जीरे का पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच से थोड़ा ज़्यादा गरम मसाला, टेस्ट के हिसाब से नमक लेना है, एक चम्मच सौंफ ऐड करेंगे। यहाँ पर हम एक चम्मच काजू के टुकड़े ऐड करेंगे। अगर आप बटेटा वड़ा बना रहे हो तो यहाँ पर जो स्टफिंग यूज बन गया है वो स्टफिंग को बटे के वड़े में ले सकते हो, लेकिन हम यहाँ पर नरगिस वड़े बना रहे हैं तो उसके लिए हमने यहाँ पर बीट लिया है। बीट को हमने छीन कर रेडी कर लिया है। एक और वन फोर्थ कप जितना लिया है। सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमने हमने यहाँ पर नरगिस वड़े का मसाला बनाकर रेडी कर लिया है। मसाले को एक तरफ छोड़ देंगे और दूसरी तरफ हम बड़ी मिर्च लेंगे जो ज़्यादा तीखी नहीं होती है। इसके जो पकौड़े बनते हैं वो बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो यहाँ पर हम एक साइड से कट लगाएंगे। इस तरह से हमें खोलना है कट लगा के। यहाँ पर हम बीज नहीं निकालेंगे। इस तरह से सारी मिर्च को कट लगा लेंगे। मिर्च में कट लगा लिया है। अब हम जो स्टफिंग बनाया है वो लेंगे, उसमें हम एक चम्मच जितना तेल ऐड करेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसाला मिक्स हो गया है। अब हम हाथों को तेल वाला करके, ताकि स्टफिंग हाथों में चिपके नहीं, थोड़ा सा पोर्शन लेना है। यहाँ पर हमें मिर्च को भरना है। इस तरह से हल्का सा खोल के ऐड करना है स्टफिंग। इस तरह से प्रेस करके अच्छे से हम स्टफिंग को भर लेंगे। हमने सारे मिर्च भर लिए हैं। यहाँ पर स्टफिंग बचा है तो इस स्टफिंग से हम वड़ा बनाएंगे। तो यहाँ पर हम हाथों को तेल वाला करके थोड़ा सा पोर्शन लेंगे और राउंड शेप में बनाकर रेडी कर लेंगे और प्लेट में रखते जाएंगे। यहाँ पर हम मीडियम साइज़ में ही बना रहे हैं, आप अपने साइज़ का बना सकते हो। इस तरह से स्टफिंग के सारे वड़े बनाकर प्लेट में रखते जाएंगे।
हमारे वड़े और मिर्च रेडी हो गया है। अब हम इसको फ्राई कर लेंगे। बेतर भी सेट हो गया है, आप कंसिस्टेंसी देख सकते हो। अब हम बेसन में एक चम्मच बेकिंग सोडा ऐड करेंगे। सोडा को एक्टिव करने के लिए ऊपर से एक चम्मच गरम तेल ऐड करेंगे ताकि बेकिंग सोडा अच्छे से एक्टिव हो जाए और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस तरह से गरम तेल बेतर में ऐड करने से हमारे वड़े बाहर से ऑयल फ्री रहेगा और अंदर से क्रिस्पी बनेगा। अच्छे से मिक्स कर लिया है, ज़्यादा चलाना नहीं है। बेतर हमारा रेडी हो गया है। उसमें हरी मिर्च को इस तरह से डीप करेंगे और मिर्च को बेतर वाला कर लेंगे पूरा। और इस तरह से बेसन को थोड़ा निकाल लेंगे, जितना निकले उतना, और गरम तेल में रखते जाएंगे। इस तरह से गरम तेल में को स्प्रिंकल कर लेंगे ताकि ऊपर का लेयर भी अच्छे से सेट हो जाए। पलट लेंगे थोड़ा और इस तरह से सारे मिर्च को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। जितने आए उतने हम फ्राई कर सकते हैं। मिर्च फ्राई हो गई है। अब हम वड़े फ्राई कर लेंगे। तो वड़े को बेतर में इस तरह से ऐड कर लेंगे और अच्छे से डिप कर लेंगे। अब हम चम्मच से वड़े को पूरा बेतर वाला कर लेंगे और वड़े को सीधा चम्मच से उठाकर तेल में रखते जाएंगे। इस तरह से वड़े को बेतर में डिप करते रखते जाना है। इस तरह से पलट के अच्छे से फ्राई करना है। हमारे वड़े अच्छे से फ्राई हो गए हैं, उसको हम प्लेट में निकाल लेंगे। ऊपर से बिल्कुल भी ऑयल फ्री लग रहे हैं, आप देख सकते हो। हमारे नरगिस वड़े बनकर रेडी हो गया है। बहुत ही टेस्टी और यूनिक रेसिपी है, घर पर सबको पसंद आएगा। आप भी हमारी रेसिपी देखकर घर पर ज़रूर बनाइए। आपको हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करें।